Hello everyone, welcome. आज हम आगे स्टार्ट करते हैं Section 5 से, जो कि है transfer of property. इसकी हेडिंग का नाम transfer of property है। इसमें बेसिकली सेक्शन में ये बताया गया है कि जो transfer of property होगा वो लिविंग पर्सन्स के बीच में ही होगा। एक लिविंग पर्सन या तो प्रेजेंट में या फिर फ्यूचर में एक दूसरे लिविंग पर्सन को transfer करेगा property. इस सेक्शन में और ज़्यादा कुछ नहीं बताया। और दूसरी चीज़ जो बताई है प्रोविज़न में कि जो लिविंग पर्सन होगा वो एक कंपनी हो सकती है या फिर कोई एसोसिएशन हो सकती है या फिर बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स हो सकती है। तो transfer बिटवीन लिविंग पर्सन्स को इंटर विवोज भी कहते हैं, ये आप ध्यान रखना, ये मैंने आपको पहले बताया। इंटर विवोज मतलब transfer बिटवीन लिविंग पर्सन। अब एक लैंडमार्क जजमेंट है पांडे ओरान वर्सेस रामचंद्र साहू 1992 में, 1992 का। इसमें छह कंपोनेंट्स बताए थे वैलिड transfer of property को लेकर। तो हम छह कंपोनेंट्स देखते हैं। तो पहला पॉइंट है कि एक एक्ट होना चाहिए और जो ओनर ऑफ द property है उसकी तरफ से कॉन्शियस एक्शन होना चाहिए, ऐसा नहीं अनकॉन्शियस हो। उसको पता होना चाहिए कि वो कर क्या रहा है, वो एक्ट क्या है, और कॉन्शियसली विद इंटेंशन होना चाहिए। सेकंड पॉइंट वापस वही रिपीट करा इन्होंने भी कि जो बहुत जो transferor है और जो transferee है, जो property दे रहा है और जो property ले रहा है, दोनों लिविंग होने चाहिए। ये एक्ट उन पे ही अप्लाई होता है जो लिविंग होते हैं। इसी वजह से ये एक्ट विल्स पे अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि जो कोई विल है वो ऑपरेट ऑपरेट होती है जब डेथ हो जाती है टेस्टेटर की, जो जिसने मतलब विल लिखी है उसकी डेथ होने के बाद विल ऑपरेट होती है। इस वजह से TPA will pay apply नहीं होता है। वो जो transfer होते हैं वो TPA के थ्रू नहीं होते हैं विल के transfer. ऐसी अगर कोई डेडिकेट करता है अपनी property किसी टेम्पल को, जो वो भी इस एक्ट के अंडर नहीं कवर्ड है, क्योंकि ये कोई टेम्पल है या फिर कोई डेटी है, वो एक लिविंग पर्सन नहीं है। तो अगर आपको टेम्पल को या फिर किसी डेटी को property अपनी डेडिकेट करनी है, वो इस एक्ट के थ्रू पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर आप अपने अनबॉर्न पर्सन या अनबॉर्न चाइल्ड के लिए PropertyTransfer करना चाहते हो उनके फेवर में, तो सेक्शन 13, 14 एंड 20 में प्रोविज़न है, लेकिन उनके लिए कुछ रिस्ट्रिक्शंस है, वो हम बाद में देखेंगे वो सेक्शंस क्या है। अब हम देखते हैं पॉइंट जो कि है कि जो transfer है वो या तो इमीडिएटली होगा इन प्रेजेंट या फिर एक फ्यूचर डेट के लिए हो सकता है, लेकिन जो transfer है वो पास्ट में नहीं हो सकता। ये पास्ट में तो हो ही नहीं सकता। तो transfer या तो प्रेजेंट में होगा या फिर एक फ्यूचर डेट के लिए डेफर्ड होगा। पॉइंट नंबर फोर है कि जो transfer होगा वो transfer होगा क्रिएशन ऑफ राइट होगा एक इंसान के फेवर में जिसके लिए transfer हो रहा है, और बाय वही पर्सन होगा जिसके पास राइट है उस इमूवेबल property में, वो ही उसको transfer कर सकता है अपने राइट एक दूसरे बंदे को जिसके फेवर में property जाने वाली है। और ये एक पॉइंट टू बी नोटेड है जो कि है कि जैसे रिलिंक्विशमेंट मतलब होता है गिव अप कर देना। अगर हम अपना फे, फेवर में अपने किसी को पार्टनर मतलब भाई भाई को अपने rights गिव अप कर देते हैं, या फिर अपनी कोई हिंदू विडो है वो अपने सरेंडर कर देती है अपने राइट, जैसे कि किसी अपने हस्बैंड के पति के लिए किसी के लिए अपने राइट सरेंडर कर देती है कि उनको ही चले जाए property. तो ये जो होता है ये transfer नहीं होता है, ये होता है एक्सटेंशन ऑफ rights. और ये transfer of right नहीं है क्योंकि ये अपने राइट transfer नहीं कर रहे हैं, वो अपने राइट ख़त्म ही कर दे रहे हैं, ये हमको चाहिए ही नहीं, हम अपना राइट को गिव अप कर देने हैं, सरेंडर कर रहे हैं अपने राइट को। तो ये transfer of rights में और transfer of property में नहीं आएगा ये, क्योंकि यहाँ पे जो एक्सटिंक्ट हो रहा है वो राइट अब वो रहा ही नहीं किसी के पास, और वो राइट हमने गिव अप कर दिया है। ठीक है, अब देखते हैं जो ईजमेंट होता है। जैसे ईजमेंट आप समझिए कि जैसे कोई अगर ऊपर वाले फ्लैट पे आपका दो मंजिल घर है और आप नीचे रहते हो और कोई ऊपर रहता है और आपने उसको ऊपर बेच रखा है ऊपर वाला फ्लैट, और जो नीचे का रास्ता है वो ऊपर जाने का जो रास्ता है वो नीचे से जाता है, तो थोड़ा सा एरिया है वो आपका यूज़ होता है ऊपर जाते हुए, तो उसको ईजमेंट का राइट कहते हैं कि ईजमेंट्री राइट है। उसको अपना property एक्सेस करने के लिए आपकी थोड़ी सी property यूज़ होती है, तो जो आप अपना उसको राइट दे रहे हो उसका ईजमेंट्री राइट उसको मिल रहा है आपकी property यूज़ करने के लिए, तो वो भी कोई transfer नहीं होता है, वो बस अपना राइट एक्सरसाइज करता है, इसमें कोई transfer नहीं होता है। और फिफ्थ पॉइंट है जो कि है कि जो transfer होगा वो ऐसी नहीं कि प्रॉमिस कर दिया किसी लेटर डेट को कि मैं हाँ मैं अपनी property बेच दूंगा तो transfer हो जाएगा। एक्चुअल transfer होता है जब एक रजिस्टर्ड सेल डीड से होता है, जब रजिस्टर्ड सेल डीड एग्जीक्यूट होती है जब भी एक्चुअल transfer होता है। कोई एग्रीमेंट टू सेल से ऐसी किसी एग्रीमेंट कर लिया, कुछ अपने विल बना ली, सोच लिया, उससे transfer नहीं होता, उसको रजिस्टर करवाना बहुत ज़रूरी है। और लास्ट और सिक्स्थ पॉइंट है जो इस केस लॉ में बताया था वैलिड transfer के लिए, कि जो एक लिविंग पर्सन है वो अपनी property खुद को transfer भी कर सकता है। ये कैसे? कि वो एक कैपेसिटी में से अपनी दूस-, अपने आप को एक दूसरी कैपेसिटी में transfer कर देगा। इसका मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि कोई अप-, अपनी, कोई अपनी कंपनी का एक सोल ओनर है, अपने उसने अपनी कंपनी भी खोल रखी है और उसने वो कंपनी के नाम पर property ले रखी है, तो फिर वो अपने आप को property transfer कर सकता है। अब जहाँ पे वो एक तरीके से सीईओ है या फिर उस कंपनी का ओनर है, उस कैपेसिटी में से अब वो अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में खुद को अपनी वो property transfer कर रहा है, तो वो, अ, लिविंग पर्सन अपने आप को खुद को, अ, property transfer कर सकता है, लेकिन शर्त यही है कि वो एक कैपेसिटी में से लेकर अपनी दूसरी कैपेसिटी में transfer कर रहा हो।